क्लास 7, lesson 2, nutrition in animal इस chapter में हम देख रहे थे कि animals का nutrition किस तरीके से होता है तो इसमें आज का हमारा topic है जो कि section 2.2 पर digestion in human यानि कि humans में मानों में पाचन किस तरीके से होता है तो मानों के पाचन तंत के बारे में हम इस topic में पढ़ेंगे और आगे हम इसके बारे में detail में जानेंगे भी तो चलिए start करते हैं और देखते हैं इस topic को इसमें क्या दिया हुआ है we take in food through the mouth, digest and utilize it हम क्या करते हैं, खाने को अपने मूँ से लेते हैं ठीक है फिर वो खाना digest होता है और उसको हमारी body utilize करती है the unused part of food are defecated जो unused part होता है, हमारे food का जो used part नहीं होता है जो unused part होता है, वो हमारी body से बाहर निकल जाता है ठीक है, defecated हो जाता है have you ever wondered what happens to the food inside the body क्या आपको कभी यह जान कर आस्चरे हुआ है ठीक है, या फिर कभी आपने यह जानना चाहा है कि जो भी खाना हम खाते है उसका हमारे सरीर के अंदर क्या होता है the food passes through a continuous canal जो food है, वो एक लगातार चलते हुए चैनल से पास करता है ठीक है, एक continuous canal से पास करता है जैसा कि figure 2.2 में दिखाया जा रहा है देखे, किस तरीके से हम मूम से खाना खाते है वो किस तरीके से अलग-अलग अलग-अलग यहां पे जो parts दिखाये गए है इन में जाता है, ठीक है यहां से खाते है, ऐसे किस तरीके से एक कैनल में पास करता है which begins at buccal cavities and ends at anus देखे, जो कि कहां से start होता है mouth यानि buccal cavities से start होता है और यहां एनस पर जाके इंड होता है, ठीक है, यह कैनल तक कैनल can be divided into various compartments और इस कैनल को, ठीक है जो हमारे continuous canal है इसे कई सारे parts में divide किया गया है, ठीक है अलग-अलग compartment में divide किया गया है चलिए देखते हैं कौन-कौन से compartment में सबसे पहले दिया है buccal cavity या फिर उसे हम mouth भी कह सकते है, यहां देखिए उसके बाद है food pipe और oceophagus उसके बाद खाना कहां पहुंचता है food pipe में या फिर इसे हम oceophagus भी कहते हैं, उसके बाद तीसरा दिया हुआ है, stomach यह देखिए यह large incestine, यह इस तरीके से साइड में बना हुआ है, यह large incestine का diagram दिया हुआ है, उसके बाद से किस में आता है, यह देखिए, यहां नीचे rectum का diagram दिया हुआ है, ठीक है उसके बाद से क्या होता है, जो भी unused, जो भी food होता है, वह रेक्टम के बाद एनस में पहुचता है और इस तरीके से undigested food हमारे सरीर से बाहर निकल जाता है Is it not a very long path? क्या ये बहुत लंबा रास्ता नहीं है? These parts together form elementary kennel या digestive tract इन सभी parts को एक साथ elementary kennel कहा जाता है ठीक है ये सभी parts जो एक साथ हैं अगर हम इने एक साथ मिला दे तो हम इने क्या नाम देंगे? Elementary kennel ठीक है अभी हम देख रहते हैं कि जो भी हमारा भोजन है एक kennel से पास करता है ठीक है तो इस kennel का क्या नाम हो जाएगा? Elementary kennel या फे digestive tract The food component gradually get digested as food travel through the various compartment जो हमारा खाना है जो भी खाना हम खाते हैं वो हमारा खाना है वो दीरे दीरे अलग अलग compartment में जाता है और वहाँ पाचन की पक्रिया होती रहती है तो जैसे हम मूँ में डालें उसके बाद food pipe में गया फिर stomach में गया इस तरीके से अलग-अलग हर जगा पे खाना पस्ते जाता है ठीक है आगे देखिए The inner walls of the stomach and the small incestine and the various gland associated with the kennel such as slavery, the liver, pancreas, secreted digestive juice जो अंदर की wall होती है इस्टमक की या फिर small incestine और इसके साथ कई सारे glands भी लगे रहते हैं जैसे slavery gland हो गया liver हो गया, pancreas हो गया यह क्या करते है digestive juice भी secret करते है digestive juice convert complex substance of food into simpler substance और digestive juice जो होते है ठीक है यानि कि जो पाचन वाले रस होते है digestive juice होते है वो क्या करते है जो भी complex substance होते है अभी जैसे मैंने carbohydrate के बारे में पढ़ा था तो carbohydrate direct हमारी body digest नहीं कर पाती क्या होता है वो छोटे चोटे चोटे टुकड़ों में तूटती है मैंने आपको बताया था शुरुआत में लेकिन वो छोटे चोटे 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 टुकड़ों में तूटेगी कैसे तो चोटे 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 टुकड़ों में तूटने के लिए बनाते हैं digestive system बनाते हैं ठीक है now let us know what happened to the food in different parts of the digestive tract तो अब हम पढ़ेंगे इस digestive tract के या इस elementary canal के अलग-अलग जो भी parts है उनमें कहां पर क्या कारे होता है ठीक है इसको हम एक एक करके one by one पढ़ेंगे तो आज हमने इस elementary channel के बारे में देखा और एक पार्ट केस के बारे में हम next video से cover करना सुरू करेंगे तो आज के लिए बस इतना ही thank you उमीद करती हूं आपको ये अच्छे से समझ में आ किया होगा हमारा फूड होता है वो डाइजेशन कहां से सुरू होता है और कहां पर इंड होता है और किस तरीके से होता है इसे हम आगे देखेंगे ठेंक्यू